हजारी बाग जीला के चरही पंचेत अंतरगात कस्याडी और विराख़ाब गाउं के बीच बोकारों ना दी पड़ता है कस्याडी और विराख़ाब के ग्रामियों दुवारा कई वर्सों से पूल का मांग करते आए लेकिन अभी तक पूल नहीं बना है मैं चुनु हस्दा और ये मेरा समुदा है हमारे यहां 200 बच्चियां ना मांग की थे उपस्तिती 150 से 60 के बीच है कारण यह है कि बच्चियां हमारे ग्रामियों छेते से आती है जहां जंगलों से होके वहां से आना पड़ता है रास्ते में नदी पड़ती है नदी के कारण पानी बढ़ जाता है और बच्चियां को आने में कटना ही होती है इस कारण सो विद्याले नहीं पहुच पाती है देखते हैं कि हर साल जब हम लोग स्कुल जाते हैं तो नदी भरा होता है तो कभी-कभी किसी का मौद्धी हो जगता है, तो इसकी बिज़े से हम लोग को बहुत तक्रीफ होता है, हम लोग सोछते हैं कि यहां पर एक पूल बनाया जाए ताकि हम लोग को आने जाने में हम लोग को सुवीधा हो, हम लोग को परिशानी ना हो. अभी यही रूट है, इसी रास्ता से आना जाना होता है हम लोग का, और जो पूरा चप्तरी हुआ, जो राकाट हुआ, दहुदाग हुआ, दलदलिया हुआ, बिराखप हुआ, बिर्गुड़ा हुआ, यही है हम लोग का मेन रूट, इसी से सब लोग हम लोग रोजगार के ल कोई भी समास्या हो, बुखार हो, या काम हो, तो चरीके बिना हम लोग कहीं नहीं जा पते हैं, इस रिए बुखारो नदी के चलते हैं, क्योंकि तीन महेना हम लोग को बहुत ही कठीनाई होती है, और यहां कई बार ऐसा हदसा भी हो चुका है, दुवजार तीन में हमारे बहकर निर्ती हो गए, अपना मुर्मु की पतनी जो थी, दुवजार चार में नदी के कारण पार नहीं कर पाए, और वो दाम तोड़ दी हैं नदी की पिनारे ही में, अपलिकेशन हम लोग बीसी को भी दे दिये हैं, मुक मंत्री को भी दे दिये हैं, अर्जिन मुंडा जो केवल अस्वासन मिलता है, सरवे हो चुकी है, लेकिन अस्वासन मिलता है कि पूल आपलोग का नदी में बन जाएगा, लेकिन अभी तक तो कोई पूल का कारिया भी सुरू नहीं हुआ है, गरामिनों दुवारा कई वरसों से पूल का मांग करते आए हैं, और अवेदान भी दिये, लेकिन पदाधी कारी ताखी सिमीत है, आप सबन से निवेदान है कि हजारीबाग जिला के उपायुक्त सुनिल कुमार का मोबाइल नामबर चेवरान बे एक तीस चेवदा उनिस तेतालिस पर कोल कार दबाव बनाए, ताकि बोकारो नदी का पूल बने और गरामिनो का सुईधा मिल सके, मैं चुनु हस्दा हजारीबाग ज्यारखन से इंडिया अनहर्ट के लिए,